दस बीस कसाई हिल मिल कर धरती पर नरक बहाए रहे, नियम शर्त इतने अच्छे अधिकारी खुद दफनाए रहे। गौर कीजिएगा मित्रों, खून की इतनी तेज धार सिस्टम इसमें बह जाए रहे, क्या कहें प्रदूषण अधिकारी उसमें ही खूब नहाए रहे। अब बताइए मित्रों, जो ये खून की धार आप देख रहे हैं, क्या इसे नियम पालन कह सकते हैं कि नियमों का पालन हो रहा है? किसी व्यवसाय विशेष पर निशाना नहीं है, आरोप नहीं है, मगर इन्होंने नर्क कर दिया है। ये कहीं इसे कहीं भी नहीं कहेंगे कि ये नियमों का पालन है। क्या यहाँ किसी व्यवसाय पर रोक है? नहीं है। हमारा संविधान लागू नहीं करता है किसी पर उंगली उठाना, मगर क्या किसी भी फैक्ट्री में, ये एक ब्लड नहीं, किसी भी फैक्ट्री का डिस्चार्ज हो, क्या इस तरीके से आप नदी गंदी करेंगे और संविधान देखता रहेगा? ये अपराध नहीं है। मित्रों, जो आप ये खून की धार देख रहे हैं ना, ये बुलंदशहर जिले की है। कहाँ की है? खुर्जा बुलंदशहर जिले की है। कितनी तेज धार है और ये अभी 21 जुलाई की है, 21 जुलाई की है और ये खाली 21 जुलाई की नहीं है। इसी तरह आप देखेंगे तो ये रोज की है, कभी रात में, कभी दिन में, कभी कम, कभी ज़्यादा। अब मित्रों गौर कीजिएगा, ये बुलंदशहर जिले की जो खून की धार देख रहे हैं, इसी के तुरंत बाद आप अलीगढ़ की देखेंगे, क्योंकि ये दोनों तस्वीर जो है वीडियो 21 जुलाई की हैं। उसके ठीक तुरंत बाद आप गाजियाबाद और हापुड़ की देखेंगे, जिनमें जो 22 जुलाई को ली गई हैं। फिर इसके बाद आप देखेंगे आगरा की और उन्नाव की, जो 23 जुलाई को ली गई हैं। मतलब एक दिन में दो जिले देखे गए, वीडियो बनाई गई, जो स्थिति है वो सब सामने आपके रखी गई है। मतलब सभी ये पिछले सप्ताह की हैं, इसी सप्ताह की, आज सोमवार सोमवार है और इससे पिछले सप्ताह की ये सारी तस्वीरें हैं। अब आप खुद अंदाज़ा लगाइए, क्या इन्हें नियम पालन कहा जा सकता है? और क्या जिन अधिकारियों पर हमारी सेहत की जिम्मेदारी है, क्या हम इन्हें अफसर कहेंगे? कोई कहीं से भी इन्हें कहा जा सकता है कि ये क्षेत्रीय प्रदूषण नियंत्रण अधिकारी पर मुकदमा दर्ज नहीं होना चाहिए, इसे इस पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए, सेक्रेटरी प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड पर मुकदमा दर्ज होना चाहिए, डीएम पर मुकदमा होना चाहिए। अगर कहें कि इन तीनों अफसरों ने नर्क कर दिया है।
खाली ये खून की धार नहीं है मित्रों, किसी भी फैक्ट्री में ले लो, ओवर एक्सप्लोटेड एरिया ले लो, सेफ जोन ले लो, क्रिटिकल एरिया ले लो, हर जगह का यही हाल है, हर जगह का यही हाल है। तो गौर कीजिएगा, दस बीस कसाई हिल मिलकर, यहाँ ये आपको इसलिए खून की धार दिखाई गई है क्योंकि इसे, चूंकि इसका रंग लाल है और इसे आप आसानी से समझ लेंगे और देखकर खुद ही समझ गए होंगे, चाहे वो स्टील प्लांट हो, चाहे वो पेपर मिल हो, चाहे वो केमिकल फैक्ट्री हो, चाहे वो बैटरी हो, चाहे वो किसी भी तरह की फैक्ट्री क्यों ना हो, मगर डिस्चार्ज मना है। गंदा पानी नदी नाले में छोड़ना मना है मित्रों। फिर भी अधिकारी इतने मनमानी कर रहे हैं, ये तीनों अधिकारी बिल्कुल बेलगाम हो गए हैं। इन्हें हम आसानी से कह सकते हैं कि ये तीनों अफसर बेलगाम हैं। अब आप कहेंगे कि डीएम साहब कैसे बेलगाम हैं, तो डीएम साहब क्यों अंधे पोते हैं, अभी हम आपको सारा समझाएंगे। अब जितने इसमें डीएम साहब सने हैं उससे ज़्यादा क्षेत्रीय अधिकारी सने हुए हैं प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के, और उससे ज़्यादा आंधे पुते शासन में बैठे सचिव साहब हैं, प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सचिव। इन तीनों ने नरक कर दिया धरती का। तो गौर कीजिएगा, दस बीस कसाई हिल मिलकर धरती पर नरक बहाए रहे और नियम शर्त इतने अच्छे अधिकारी खुद दफनाए रहे। खून की इतनी तेज धार सिस्टम उसमें बह जाए रहे, क्या कहें प्रदूषण अधिकारी उसमें ही खूब नहाए रहे। सीएम साहब भी क्या समझें, सीएम साहब कैसे समझें जब डीएम साहब समझाए रहे, और डीएम साहब कैसे सुधरें, उन्हें ठाठ बाट बहकाए रहे। बारह बीघा में खेत है मित्रों, चीफ जस्टिस प्रधान न्यायाधीश के पास नहीं होती है, कोठी में इतना बड़ा फार्म हाउस नहीं होता है कि वो उसमें सब्जी फल अनाज उगा सकें। पीएम साहब के पास ये सुविधा नहीं होती है, हमारे प्रेसिडेंट महोदय के पास ये सुविधा नहीं होती है जो इन डीएम साहब के पास है। मगर इनकी करतूत, इनके काम, इनकी नियत इतनी आंधी पुती है, इनका बस चले तो ये इनके तो बच्चे कहीं विदेश में पढ़ते होंगे मित्रों।
अगर यहाँ कोई भगवान न करे भूकंप आ जाए, कुछ हलचल हो जाए, कुछ भी यहाँ हो जाए, ये इतने देश प्रेमी हैं कि विदेश उड़ने में देर नहीं लगाएँगे, चाहे वो प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सचिव हों, चाहे वो क्षेत्रीय अधिकारी प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड हो, चाहे डीएम साहब हों, ये उड़ के फुर्र हो जाएँगे, यहाँ नहीं टिकेंगे। यहाँ इन्होंने फैक्ट्री बना रखा है देश को, हमारे देश को, जिले को नहीं, पूरे देश का यही हाल है। एक डीएम का नहीं कहेंगे कि बुलंदशहर, अलीगढ़ और ये आगरा और उन्नाव के ही डीएम ऐसे हैं, हापुड़ और गाजियाबाद के डीएम ही ऐसे हैं, पूरे देश का यही हाल कर रखा है। तो गौर कीजिएगा मित्रों, दस बीस कसाई हिल मिलकर धरती पर नरक बहाए रहे, नियम शर्त इतने अच्छे अधिकारी खुद दफनाए रहे। खून की इतनी तेज धार सिस्टम उसमें बह जाए रहे, क्या कहें प्रदूषण अधिकारी उसमें ही खूब नहाए रहे। सीएम साहब कैसे समझें जब डीएम साहब समझाए रहे, और डीएम साहब कैसे सुधरे उन्हें ठाठ बाट बहकाए रहे। कागज की गुंडागर्दी जब मेरे सचिव साहब चमकाए रहे, प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के सचिव, नाम है इनका, पद है इनका सचिव, इनको शर्म नहीं आई। इन्होंने पद की क्या क्या गरिमा होती है, क्या उनके काम होते हैं, आज तक किसी भी सचिव ने तो बहुत दूर रहा। प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का एक जिले स्तर का जो अधिकारी होता, क्या उसने कभी जाकर देखा है? ये जो खून की धार आप देख रहे हो, ये जिम्मेदारी इनकी है। मगर अब अगर इन्हें लिख के दी हुई है, शिकायत दी हुई है, मैं ये शिकायत सीएम साहब को भी दूंगा, पीएम साहब को भी दूंगा, और मैंने मेल पे भी दी हुई है। मैं टाइम ले रहा हूँ, रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप देखिए कितना बड़ा इन्होंने आपके लिए नर्क कर रखा है। एक पीएम साहब को और सीएम साहब के लिए नहीं, यहाँ जो भी पीएम साहब सीएम साहब आए सबके लिए इन्होंने ये ये सबको एक तराजू में तौल रखा है। तो मित्रों, क्या अब हमारे पीएम साहब का और सीएम साहब का यही काम रह गया कि वो नाला नाली देखेंगे? राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समस्याएं इनके लिए कम हैं, लेकिन ये इतना गिर गया है अफसरों, अफसरशाही का पूरा खंभा इतना ऐसा झुक गया है कि इन्होंने शासन कोई भी हो, हुक्मरान कोई भी हो, सबको बदनाम कर रखा है, सबको ऐसे उंगल में, चुंगल में फंसा रखा है कि किसी की भी मेहनत, मनसा, आज हमारे पीएम साहब ने देश को कहाँ पहुँचा दिया। दुनिया डर रही है, दोस्ती का हाथ बढ़ा रही है, मगर ऐसे अधिकारी नरक किए हुए हैं। उनकी मेहनत और मनसा पर बट्टा है। आज हमारे संन्यासी को देखकर कौन नहीं कह सकता है कि यूपी की किस्मत तेज है, मगर ये हमारे योगी जी को भी पलीता छुआ रहे हैं, पलीता एक संन्यासी को। इन्हें शर्म नहीं आई कि जिस गंगा में वो नहाएँगे जाके, पानी लेते हैं मुंह में, उस यमुना और गंगा को क्या दे रहे हो। लेकिन चूंकि पता नहीं इनका हाजमा कैसा है, इन्हें सब शुद्ध है, तो गौर कीजिएगा, इन्हें शुद्ध, सॉरी, इन्हें सब हजम है। सीएम साहब भी क्या समझें जब डीएम साहब समझाए रहे, डीएम साहब कैसे सुधरें, उन्हें ठाट बाट बहकाए रहे। कागज की गुंडागर्दी जब मेरे सचिव साहब चमकाए रहे, और जो जैसा बूचड़ खाना है वैसे ही मोल लगाए रहे। अद्भुत है बेड़ा अफसर का, लत्ते का सांप बनाए रहे। कोरा कागज है सफा चट, उसमें कानून पढ़ाए रहे। जुर्म के रथ पर डीएम साहब क्षेत्रीय अफसर धकियाए रहे, दोनों अधिकारी जिला सहित पाताल लोक ले जाए रहे। धन्य हो। जुर्म के रथ पर डीएम साहब साबित कर दूंगा। जुर्म के रथ पर डीएम साहब क्षेत्रीय अफसर धकियाए रहे, दोनों अधिकारी जिला सहित पाताल लोक ले जाए रहे। डीएम प्रदूषण अफसर के पाताल लोक गहराए रहे, इसीलिए तो सचिव साहब कोरा कागज चमकाए रहे। इसीलिए तो सचिव साहब कोरा कागज चमकाए रहे। गौर कीजिएगा, यमुना में तेरे खून के क्या कहने। मित्रों, यमुना में खून के क्या कहने, केमिकल है बदबू वाला। कागज की गुंडागर्दी ने जैसे कहीं स्वर्ग बना डाला। तो मित्रों, आप सोचिए कि आप कह रहे होंगे कि डिस्चार्ज में डीएम साहब का क्या मतलब। तो आप एक चीज समझिए, जो ये खून की धार बह रही है, जिसे ये ट्रीटेड वाटर बोलते हैं, प्रदूषण क्षेत्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का अधिकारी और सचिव साहब, इनसे पूछिए क्या इसमें ये नहा सकते हैं, इसमें घुसेंगे और हम लोगों को ये पिला रहे हैं, इनको शर्म आ जाएगी। जबकि ओवर एक्सप्लोटेड एरिया में ये बूचड़खाना है, बुलंदशहर हो, चाहे अलीगढ़ हो, चाहे गाजियाबाद हो और चाहे हापुड़ हो, मगर ये डीएम साहब इतने अंधे पोते हैं कि देश की बड़ी अदालत, मतलब एनजीटी का स्पष्ट आदेश है मित्रों, 26 स्पष्ट आदेश है और पेज नंबर 18 पर इनकी ज़िम्मेदारी लिखी हुई है कि डीएम की ज़िम्मेदारी है कि ओवर एक्सप्लोटेड एरिया में फैक्ट्री पानी ले रही है, उस पर तालाबंदी करें और उस फैक्ट्री पर के बोर सील कर दें। मगर आज दस महीने हो गए हैं, ना कानून का ये को मानते हैं, ना ही इन्होंने ये मनवाते हैं। तो ऐसे डीएम साहब को हम क्या कहेंगे बताओ, आप बताओ। क्या इनकी ज़िम्मेदारी पर जब अदालती आदेश का पालन नहीं होगा, नहीं नहीं मानेंगे तो मनमानी का दूसरा नाम क्या है? और जब मनमानी अफसर कर रहा है, एक ज़िले का मुखिया, कानून ने इसे राजा का पद दिया हुआ है, मगर काम में इन्होंने भिखारी बना लिया है। खुद को नहीं, हम लोगों को भिखारी बना लिया पूरे ज़िले को, जिस ज़िले में जा रहा वहाँ भिखारी बना दिया। तो इसी तरह से मित्रों 26 सितंबर का आदेश एनजीटी का एक दूसरा है। ये है 11 सितंबर का, जिसमें 18 नंबर पेज पर डीएम की ज़िम्मेदारी है। और उसके बाद 26 सितंबर का आदेश एनजीटी का स्पष्ट है और बूचड़ खाने पर ही है। स्पष्ट लिखा है कि एक भी बूंद नदी में, नाले में, ज़मीन में एक भी बूंद आप नहीं जाने दी जाएगी। अगर गई तो वो गुनाह है। एक भी बूंद नहीं बहाने बहाने दी जाए। स्पष्ट आदेश हैं, अफसरों के लिए हैं। नाला नाली में एक भी बूंद नहीं बहाया जा सकता। और बूचड़ खाने पर ही ये सुनवाई हुई है। इसके अलावा कोर्ट ने हर तरह की फैक्ट्री का हो, चाहे वो ब्लैक लिकर, हालाँकि मित्रों ये लाल रंग जो आपको दिख रहा है इसलिए आपको ज़्यादा लग रहा है कि ये बहुत वो है, ज़्यादा जुर्म है नहीं। इससे भी बड़ा जुर्म है स्टील प्लांट, पेपर मिल, ये कुछ ऐसी इकाइयाँ हैं। स्टील प्लांट हुआ, पेपर मिल हुआ, दारू मिल हुआ, केमिकल इकाई हुई, ब्लैक लिकर उनमें बह रहा है। इससे दस गुना ज़्यादा वो खतरनाक है। और एक चीज़ बताऊँ मित्रों, ये जो खून की धारा आपने बुलंदशहर, अलीगढ़, खुर आगरा, उन्नाव, हापुड़, गाजियाबाद की देखी है, ये इसी सप्ताह की है। मगर इसमें एक 2017 की तस्वीर और लगाई गई है और उसी बूचड़ खाने की है और उसी अलीगढ़ की है 2017 की ये तस्वीर, जो जो तस्वीर 23 जुलाई 2020 के दिन, मतलब अभी पाँच छः दिन पहले ली गई है और इसलिए लगाई गई है कि जो हालत 2017 में थी वही हालत आज है, सब जगह है। तो ये मैं इसलिए दिखाया है कि अब आप समझ जाएंगे कि सीएम साहब कोई भी हों, चाहे वो सन्यासी जी हों, चाहे अखिलेश यादव रहे, चाहे मायावती जी रहीं, चाहे पीएम साहब हमारे डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब रहे, चाहे हमारे नरेंद्र मोदी जी हैं, ये किसी को कुछ नहीं समझते हैं, ये किसी को कुछ नहीं समझते हैं। इनका बस चले तो लोगों की कब्र पर फैक्ट्री चला देंगे। ये तीन अधिकारी, और तीनों अधिकारी के नाम आप अच्छी तरह जानते हैं। तो अब आप खुद समझिए कि हमारे देश में अगर यही ऐसे होता रहा तो ये जो सालाना 35 लाख मौत हो रही है, काय से? प्रदूषण की वजह से। चाहे पोल्यूटेड पानी पी रहे हों, चाहे वो किडनी का रोग लग गया हो, लीवर का हो, एड्स का हो, टीबी का हो, अस्थमा का हो, कैंसर का हो, आज तेरह से पंद्रह करोड़ आबादी हमारी कैंसर की मरीज है मित्रों। और ये 2020 की डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है कि अगर भारत देश की स्थिति यही रही तो परिणाम गंभीर होंगे। मगर अब भी अगर हम इन्हें अधिकारी कहते हैं और अब भी हम इस इनके लिए न्यायालय में की शरण में जाकर गुहार नहीं लगाते हैं कि इन ऐसे जिम्मेदार अफसरों पर मुकदमा लिखाने की इजाज़त दी जाए, क्योंकि सिस्टम ने कोई जगह नहीं दे रखी है। कानून जब था, तब जब बना था तब माहौल बहुत अच्छा था, उस समय इनकी पूजा होती थी क्योंकि उस समय ये काम करते थे। आज ये नर्क कर रहे हैं। आज समय की मांग है कि ऐसे अफसरों के खिलाफ, चाहे वो डीएम हो, चाहे वो प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का के अफसर हों, सचिव हों, ऐसे अफसरों पर मुकदमा होना चाहिए। तो मित्रों जागिए, मैं आपको भड़का नहीं रहा हूँ, किसी विशेष व्यवसाय के लिए उंगली नहीं उठा रहा हूँ, बल्कि बूचड़ खाने तो फिर भी एक हिसाब से देखा जाए तो ये कम पढ़े लिखे लोग होते हैं, ये कैद में हैं, इनसे कराया जाता है, इनसे ये जुर्म कराया जाता है, और ये भी इतने अंधे हैं पैसे में कि ये अपनी नियम शर्तें न पढ़ पा रहे, न पढ़वा पा रहे, न पालन करना जानते हैं। ये अपने धंधे में अंधे हैं और ये निकलना भी चाहें तो नहीं निकल सकते हैं।
मित्रों, यही नहीं, कोई भी फैक्ट्री मालिक नहीं चाहेगा कि हम पर इस तरह की, की कानूनी कार्रवाई के दायरे में हम आ जाएं, मगर चूंकि इनके पीछे जो अधिकारी बैठे हुए हैं, ये अधिकारी नहीं हैं, इन्हें मैं बार बार कर रहा हूँ, ये नर्क हैं। और ये नर्क अगर नहीं धोया गया तो हमारे देश का हाल बहुत आगे चल के बदतर होगा। लाखों करोड़ हमारा नदी में बह रहा है सफाई के नाम पर, लाखों करोड़ बजट खर्च हो रहा है, घर घर में बीमारी है। आज खाना पीना लोग नहीं खाते हैं और सेहत पे ज़्यादा खर्च करते हैं और फिर भी सेहतमंद जीवन नहीं जीते हैं। अंत में उन्हें मौत मिलती है। परिजनों का जीना मरना सब एक जैसा हो रहा है। वजह क्या है? सिर्फ ये पांच जमूरे, अगर इन्हें कहा जाए, ये पांच जमूरे पूरे देश का नाश किए हुए हैं। ना ये कानून का मानते हैं। इतने इतने आदेश, सुप्रीम कोर्ट, एनजीटी, ऐसे ऐतिहासिक आदेश 2019-20 में जो एनजीटी के आदेश आए हैं, अगर इनको शर्म होती किसी को तो ये हालत अब भी सुधार जाते। ये कोरोना से दस गुना बड़ी महामारी है, मगर चूंकि ये बेलगाम हैं और ऐसा ही आलम रहा तो आगे का भविष्य भगवान भरोसे है। समस्या टीम से Shailesh Singh, नमस्कार।